कहते हैं होइए वही जो राम रची राखा। अब हो ये गया है कि Japan ने उल्टा बड़ा हड़कंप ला दिया है चाइना के अंदर और गुस्साया हुआ चाइना कह रहा है कि Japan ने गलत किया है, Japan के ऊपर चाइना ने एक्शन भी ले लिया है। जानेंगे क्या है मामला, क्योंकि ये बहुत बड़ी तबाही Japan की वजह से आ सकती है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो आखिरकार g20 के लिए putin ने भेज दिया संदेशा। हालांकि कहीं ना कहीं भारत का काम कर दिया बेहद आसान। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर आपको एक जगह दिख रही है, इस जगह का नाम है fukushima. 11 मार्च 2011 तीन बजकर बयालीस मिनट पे अचानक से Japan में 9.1 तीव्रता का भूकंप आता है और इससे समुद्र की परत खिसक जाती है। समुद्र की परत खिसकने से सुनामी आ जाती है। भूकंप के झटके महसूस होते हैं और जैसे ही भूकंप के झटके महसूस होते हैं, fukushima में समुद्र के किनारे बने हुए nuclear plant के रिएक्टर को बंद कर दिया गया। रिएक्टर की कूलिंग के लिए जनरेटर को स्टार्ट कर दिया गया। इमरजेंसी जनरेटर गर्म रिएक्टर को ठंडा कर पाता कि इससे पहले ही सुनामी का पानी प्लांट के अंदर घुस गया और जैसे ही ये पानी घुसा, सारे इमरजेंसी जनरेटर बंद हो गए। गर्म रिएक्टर पिघलने लगा। कुछ देर बाद न्यूक्लियर पावर प्लांट में भयानक विस्फोटें होने लगी। बहुत बड़ी मुसीबत। आने वाले कई महीनों तक न्यूक्लियर रिएक्टर्स में चेन रिएक्शन होने से रोकने के लिए इसे 133 करोड़ लीटर समुद्र के पानी से ठंडा रखा गया और इससे पानी में चौंसठ तरह के radioactive मटेरियल घुल गए। इसमें carbon 14, iodine 131, caesium 137, strontium 90, cobalt, hydrogen, tritium जैसे ऐसे एलिमेंट थे जो इंसानों के लिए हानिकारक थे। इनमें से ज़्यादातर radioactive मटेरियल्स की लाइफ काफ़ी कम होती है, इससे इनका असर ख़त्म हो चुका है। हालांकि कार्बन 14 जैसे कुछ मटेरियल हैं जिसका असर कम होने में 5000 साल लगते हैं। इसके अलावा न्यूक्लियर रिएक्टर पानी में अभी भी ट्राइटियम के कण मौजूद हैं। लेकिन ये सारी कहानी आज क्यों सुनाई जा रही है, तो आपको बता दें, Japan ने समुद्र में Fukushima nuclear plant का radioactive पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। जापानी समय के अनुसार दोपहर एक बजे ये प्रोसेस शुरू कर दिया गया। पहले दिन करीब दो लाख लीटर पानी छोड़ा जाएगा।
इसके बाद इसे बढ़ाकर साढ़े चार लाख लीटर कर दिया जाएगा। अब ये सारी चीज़ें क्यों की जा रही है जब इतना खतरनाक है? तो आपको बता दें, जैसा कि हमने कहा 2011 में जब भूकंप और सुनामी आया तो Fukushima nuclear plant में भयानक विस्फोट हुआ और वहाँ ठंडा करने के लिए जो 133 करोड़ लीटर पानी दिया गया वो सारे radioactive हो गए। वो पानी इस वक्त टैंक में जमा है, लेकिन अब इस पानी को release करने की ज़रूरत है। कब तक जमा रखेगा? न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक जमा पानी करीब 500 ओलंपिक साइज स्विमिंग पूल के जितना है। जैसे ही Japan ने इस पानी को समुद्र में मिलाने की बात कही, चीन और दक्षिण कोरिया के लोग डरे हुए हैं। radioactive पानी छोड़े जाने पर चीन और साउथ कोरिया को डर है कि ये सी फूड यानी कि मछली, क्रैब और समुद्री जीवों के जरिए इंसानों के शरीर तक पहुंचेगा। ट्राइटियम के स्किन पर गिरने से कोई नुकसान नहीं होता है, लेकिन शरीर में घुसने से कैंसर जैसी बीमारियों का खतरा बढ़ सकता है। हांगकांग और चीन ने तो Japan से सी फूड इंपोर्ट करने पर पाबंदी लगा के रखी है। वहीं साउथ कोरिया के तरफ से भी यही कहा जा रहा है कि Japan जो कर रहा है उससे खतरा बढ़ेगा। वैसे आपको बता दें, आपको लगेगा कि क्या Japan को रोकने वाला कोई नहीं था। बात दरअसल ये है कि इतना पानी को किया क्या जाए। समुद्र में radioactive पानी release करने के प्लान को यूएन की एटॉमिक एजेंसी आईएईए ने अप्रूव कर दिया है, क्योंकि कोई और उपाय नहीं है। release करने से पहले इन्होंने कुछ प्रोसेस रखा है ताकि कम से कम रेडियो एक्टिविटी रहे। एक हज़ार टैंक्स में रखे पानी को एक साथ नहीं छोड़ा जाएगा, बल्कि 30 साल तक धीरे-धीरे release किया जाएगा। ये बात कही जा रही है ताकि समुद्र में इसका असर कम हो। फिलहाल जिस इलाके में पानी छोड़ा गया है वहां से तीन किलोमीटर तक के इलाके में मछली पकड़ने पर रोक लगा दी गई है। वैसे चाइना ने Japan के ऊपर प्रतिबंध भी ठोक दिए हैं। चीन ने इंपोर्ट बैन कर दिया है Japan से, यानी Japan से आने वाले सी फूड को अब नहीं लेगा चाइना। खैर, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं आर्टिकल चाइना के विरोध को लेकर। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं putin ने खास संदेश भेज दिया। हालांकि इस संदेश के साथ putin ने भारत का थोड़ा काम भी आसान कर दिया। सबसे बड़ी बात यह है कि ब्रिक्स का जब सम्मेलन हुआ तो ब्रिक्स के सम्मेलन में ये देखा गया कि रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर putin नहीं पहुंचे थे। हालांकि व्लादिमीर putin के नहीं पहुंचने की वजह ये बताई गई थी कि वो वहां अपने देश में विशेष सैन्य अभियान चला रहे हैं और उसमें बिजी हैं, इस वक्त उन्हें अपने देश में रहने की ज़रूरत ज़्यादा है। पर उसमें लोगों ने ये कहा कि नहीं नहीं, सिर्फ यही बात नहीं है, बात ये भी है कि उनके ऊपर अंतर्राष्ट्रीय क्रिमिनल कोर्ट का वारंट निकला हुआ है, तो कहीं ना कहीं दक्षिण अफ्रीका जाने से putin डर रहे हैं कि ऐसा अगर कहीं होता है, कहीं उन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है तो कोई बड़ी बात हो जाएगी। खैर, हमने ये देखा कि ब्रिक्स की मीटिंग में putin की जगह सर्गेई लावरोव थे। पर अब g20 को लेकर मामला बन रहा था कि क्या अगले महीने ही g20 की बैठक होने वाली है, क्या रूस के राष्ट्रपति आएंगे। अब तक इन्होंने कुछ नहीं बताया था, लेकिन अब रूसी राष्ट्रपति के प्रवक्ता ने ऐलान कर दिया है कि putin भारत में g20 कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए नहीं आ रहे हैं। इसलिए नहीं आ रहे हैं क्योंकि वो अपने देश में खास सैन्य अभियान चला रहे हैं। रूस ने यूक्रेन में चल रहे सारी चीज़ों का विशेष नाम दिया है, इसका नाम दिया है विशेष सैन्य अभियान। putin सरकार ने ये ऐलान ऐसे समय में किया है जब रूसी राष्ट्रपति के खिलाफ विद्रोह करने वाले वैगनार चीफ की एक विमान हादसे में रहस्यमय तरीके से मौत हो गई है। इससे पहले रूसी राष्ट्रपति ने गिरफ्तारी के खतरे या फिर ये कहें कि कुछ निजी कारणों से दक्षिण अफ्रीका में ब्रिक्स सम्मेलन में ये शामिल नहीं हुए। इससे पहले बाली भी नहीं पहुंचे थे। अब putin दिल्ली में सितंबर में होने वाली g20 शिखर सम्मेलन में हिस्सा नहीं लेंगे। वैसे बाइडेन सहित पश्चिमी दुनिया के बहुत सारे नेता आ रहे हैं। ऐसे में कहीं ना कहीं एक तरह से देखेंगे तो भारत के लिए कम से कम कुछ चीज़ें आसान हुई। अगर putin होते तो सारे putin के ऊपर टूट पड़ते बैठक में, ये बात तो तय है। अब किसी के बोलने को तो रोका नहीं जा सकता है। और दूसरी बड़ी बात ये होती कि फिर भारत के लिए एक मुश्किल हो जाती किसे संभाले और किसे नहीं संभाले, क्योंकि इस वक्त भारत पश्चिमी दुनिया से भी बैलेंस करके रिश्ता चल रहा है और रूस के साथ भी बैलेंस करके चल रहा है। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले video में नई खबर के साथ।